नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मिमांसा मलिक कोरोना के इस मुश्किल दौर में अस्टली देश भक्त कौन है जो आपकी जान बचाते हैं वो भगवान भी हैं और मुश्किल समय में देश के लोगों के लिए अपनी जान जोखिम में डालने वाले ये लोग देश भक्त भी हैं आज हम आपको एक ऐसे ही नन्य देश भक्त से मिलवाएंगे जिसने पतना में बच्चों के वाक्सीन के ट्रायल की शुरुआत की है पतना एम्स में कल इस बच्चे को वाक्सीन लगाई गई आज हमने इस बच्चे से मुलाकात की और जब ये पूछा कि आप वाक्सीन के ट्रायल में क्यों शामिल हुए तो सुनिए इस बहदूर बच्चे ने क्या का इस बच्चे का चहरा हम आपको नहीं दिखा सकते इस बच्चे के पहचान भी हम आपको नहीं बता सकते इस बच्चे के माता-पिता की जानकारी भी हम आपको नहीं दे सकते लेकिन इस बच्चे ने जो काम किया है वो पूरी दुनिया के लिए मिसाल है क्योंकि जिस काम को करने में हमें और आपको डर लगेगा वो काम इस बच्चे ने इस छोटी सी उम्र में कर दिखाया है ये बच्चा कोरोना वैक्सीन के क्लीनिकल ट्रायल में शामिल हुआ है यानि भारत में बच्चों के लिए जो वैक्सीन बनने वाली है उसके ट्राइल की शिरुवात इस बच्चे से हुई है बावजुद इसके हम इस बच्चे का चहरा आपको नहीं दिखा सकते क्योंकि कानून के मताबिक ये सही नहीं है और हम कानून का पालन कर रही है लेकिन हम आपको ये जरूर बता सकते हैं कि इस बच्चे ने कैसे पूरी मानवता के सामने मिसाल पेश की है दरसल कोरोना की दूसरी लहर के बाद अब खत्रा तीसरी लहर से है एक्सपर्ट्स दावा कर रहे हैं कि कोरोना की तीसरी लहर में सबसे ज्यादा बच्चों को खत्रा होगा इसके पीछे वज़ा ये है कि परिवार के बुज़ुर्गों यानी दादा दादी को वैक्सीन लग चुकी है 18 साल से ज्यादा की उम्र होने के वज़ह से मम्मी पापा को वैक्सीन लग चुकी है तो बच्चे का कौन? घर के बच्चे ऐसे में जब तीसरी लहर होगी तो बच्चों को कोरोना से सबसे ज्यादा खत्रा होगा लेकिन यहां पर आपको बता दे कि बच्चों को बचाने के लिए कोशिश है जारी है 18 वर्ष से अधिकुमर के लोगों को वैक्सिनेशन देने का काम तो बहुत तेजी से चली रहा है लेकिन लोगों का ध्यान इस वक्त इस बात पर जादा है कि आखिर बच्चों को वैक्सिन लगनी कब से शुरू होगी इसी बात को ध्यान में रखते हुए सौदेशी कंपनी भारत बायो टेक ने बच्चों के ऊपर जो है वो वैक्सिन का ट्रायल शुरू कर दिया है इसके लिए दिली एम्स पत्टना एम्स और नापूर के crochet citizenship को चुना है कल यानि दो जूनसे पत्टना में वैकसीन का ट्राइल शुरू कर दिया गया है कल से पत्टना में शुरू हुए ट्राइल में जिस बच्चे ने सबसे पहले वैकसीन ली उनसे और उनके परिवार से जीनियुस संबादा था रजनीश कुमार ने बात की और पूछा कि वैक्सीन ट्राइल में शामिल होने का खयाल उनके मन में कैसे आया सुन्ये बच्चे के पिता ने क्या जवाब दिया पहला वैक्सिन जो है बिहार में वो दिया गया है ट्राइल वैक्सिन को वैक्सिन का और उनके पिता हैं उनसे जानते हैं किस तरीके से आगे आए इसको लेकि इसके बारे में मुझे जनकारी मिलें कि पटना एमस में हैं सो बच्चों का ट्राइल वैक्सिन शुरू हने वाला ह दो जून यानि कल बच्चे को पटना एम्स में वाक्सीन लगी वाक्सीन लगने के दो घंटे बाद उन्हें घर भेज दिया गया लेकिन अब क्या होगा क्या ट्राइल पूरा हो गया ये सवाल भी हमने बच्चे के पिता से ही पूछा हमारे साथ बादचीफ में वाक्सीन ट्राइल लेने वाला बच्चा भी शामल था तो हमने उससे ये पूछा कि ट्राइल के लिए आप आगे क्यों आए डर नहीं लगा तो जो जवाब मिला वो देश और दुनिया के लिए मिसाल है इस परिवार के और भी बच्चे वाक्सीन के ट्राइल में शामिल होने वाले हैं। प्रक्रिया शुरू भी हो गई है। इस बच्चे की बहन भी ट्राइल में शामिल होना चाहती थी लेकिन पिछले साल उसे कोरोना हो गया था जिसके वज़े से एंटी बॉडी शरीर में मौजूद थी और ट्राइल में शामिल नहीं हो पाई। नियम के मताबिक अगर किसी को कोरोना हो जाए तो उसे ट्राइल में शामिल नहीं किया जा सकता है। इन सवालों के जवाब मिलने के बाद हमने एक्सपर्ट से वैक्सीन ट्राइल का प्रोसेस जानना चाहा और पूछा कि बच्चों को इसमें कितना खत्रा होता है। इसमें कि उनको ट्राइल के बारे में समझाना, बताना, फिर उनके एक प्रिक्षार करने के उपराद फिर उनको बैक्सीन दी जाएगी। उम्मीद की जा रही है कि अगले कुछ महीनों में वैक्सीन का ट्राइल पूरा हो जाएगा। इसके बाद नतीजे जारी किये जाएंगे और फिर बच्चों को वैक्सीन लगेगी। लेकिन सवाल ये है कि इसमें कुल कितना समय लगेगा। इससे समझने के लिए आप को वैक्सीन के पुराने आंक्रे देखिए। पिछली बार 15 जुलाई 2020 को को वैक्सीन का ट्राइल शुरू हुआ था। तीन जन्वरी 2020 को सरकारने से मनजूरी दे दी थी यानि तकरीबन पांच महीने ट्राइल चला था। 16 जन्वरी से वैक्सीन लोगों को दी जाने लगी थी यानि करीब 6 महीने में सब हो गया था। तो बच्चों के लिए बन रही वैक्सीन में भी ज्यादा से ज्यादा 6 महीने लगेंगे। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो अगले 6 महीने में बच्चों को वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। चुकि लोगों को पहले से ये वैक्सीन दी जा रही है तो हो सकता है इसके ट्रायल का काम और तेजी से शुरू किया जाए जिसके बाद अक्टूबर तक ट्रायल खतम कर दिये जाए और वैक्सीन के सफल रिजल्ट के बाद बच्चों को वैक्सीन लगनी शुरू भी हो जा पटना से रजनीश कुमार के साथ हरी ज़ा जी मीडिया दिली बड़ा खतरा बच्चों के लिए भी हो सकता है बड़े पैमाने पर बच्चे इस लहर की वज़ह से प्रभावित हो सकते हैं और हम इन नने वारियर्स को सलाम करते हैं और साथ ही इस ट्रायल में शामिल डॉक्टर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं देखें हमें 2-18 साल के बच्चों में इस ट्रायल को करना है और इसमें अभी सुरुवाती समय में हम लोग 12-18 साल के बच्चों को enroll करे हैं बच्चों को enrollment के लिए different print और electronic media के दुखरा एक number दिया गया है उसमें जो भी इच्छुक बच्चे या उनके अभिभावक होते हैं उस फोन पे कांटेक्ट करते हैं और अपने को रेजिस्टर कराते हैं और फिर हम उनको प्लान करके एक दिन बुला लेते हैं और आपको उसमें हमें कुछ इन्विस्टिगेशन्स करने होते हैं जैसे और वाइज हेल्दी है और हमारा जो इंकुलूजन क्रेटेरिया है ट्रायल का पूरा करता है तो फिर हम उसको वेक्सिनेट करेंगे जी या नि जिन बच्चों को कुरोना हो चुका है संक्रमित हो चुके हैं वो इस ट्रायल का हिस्सा नहीं हो सकते हाँ जी नहीं जिनको कुरोना हो चुका या संक्रमित हो चुके है वो ठकर मेल भाग नहीं ले सकते जी और डोक्तर सेंग जिन बच्चों पर ये ट्रायल हो रहा है उन्हें कितनी घंटे मॉनिटर किया जाता है क्या उन्हें अस्पताल में ही कुछ देर के लिए रोका जाता है कितने देर तक ये बॉनिटरिंग की जाती है या उन्हें घर भेज दिया जाता है जी वैक्सीन लगाने के बाद दो घंटे हम बच्चों को अपने डारेक्ट अबजर्वेशन में रहते हैं हमारा जो डाक्टर का पैनल है उनके डारेक्ट अबजर्वेशन में रहते हैं दो घंटे और दो घंटे के बाद सब अगर ठीक ठाक है तो बच्चों को भी घर जाने देते हैं और अभी तक तो सब ठीकी रहा है तो मतलब उसके बाद बच्चे घर जाते हैं और हपते भर तक घर जाने के बाद भी बच्चों का सुवर साम हमारे डाक्टर्स फोन करते हैं उनके हाल चाल पूछते हैं कि उनको कोई दिक्कत तो नहीं है तो ये प्रक्रिया फालो होती है और कुल कितने बच्चों पर ये अभी ट्राइल हो रहा है देखें देश भर में सारे सेंटर को मिला के 525 बच्चों के ट्राइल होना है और सारे सेंटर को मिला के और उसमें बच्चों को तीन कटेगरी में बाटा गया है 12-18, 6-12 और 2-6 और हर कटेगरी के 175, 175 और 175 बच्चों के स्टेडी होनी है जी और जिन बच्चों को आप चुनते हैं जाहिर तोर पर उनके जो परिवार वाले हैं उसे तो सहमती ली ही जाती होगी तो वो प्रोसीजर क्या होता है कंसेंट फॉर्म में क्या-क्या बाते शामिल होती हैं जिन पर कुछ हस्ताक्षर कराई जाते हैं हाँ देखें कंसेंट फॉर्म में चुकि बच्चे माइनर होते हैं तो जो साथ साल के नीचे बच्चे हैं उनके लिए सहमती उनका गारजियन मतलब मदर फादर या लीगल गारजियन देते हैं और साथ साल से बारा साल के बच्चे जो हैं वो अपनी सहमती बरबल सहमती उनसे उनकी भी ली जाती है और बारा साल के उपर के जो बच्चे हैं उनसे भी रिटेन सहमती लेते हैं जिसको हम लोग असेंट बोलते हैं और उनके मदर फादर या लीगल गारजियन दोनों का ब करते जाएंगे त्रायल में फिर उनको कितनी बार ट्रायल में आना होगा और इवन सारी डिटेल उनको उनकी भासा में समझाई जाती है अच्छो कि माइनर है तो जो कंसेंटिंग की प्रासेस है उसको हम रिकार्ड करके भी रखते हैं पूरा वीडियो रिकार्डिंग करते है और उसको रिकार्ड करके रखते हैं तो यही है कि उनको सारे ट्रायल की इन्फरमेशन हम देते हैं बच्चा और अगर पैरेंट सहमत है तब ही फिर हम उनको इस्टेडी में पार्ट इन्रोल करते हैं जी और डॉक्टर सिंग बहुत से लोग जो इस वक्त आपको सुन रहे होंगे हो सकता है कि वो भी चाहें कि वो भी वालिंटियर बने और इस ट्रायल का हिस्सा बने तो बच्चों के लिए कितना खत्रा हो सकता है इस ट्रायल में शामिल होना देखें बच्चों के लिए अभी तो रिसर्च आंगोइंग है और रिपोर्ट समय के साथ ही आएगे लेकिन अभी अगर हम देखें जो सेम बैक्सीन बड़ों में दी गई है और दी जा रही है बलकि आलोबर इंडिया और बड़ों में पूरी तरह सुरच्छित है और एफेक जैसे बड़ों में इफेक्टिव रही है सुरच्छित रही है वैसे बच्चों में भी आएगी यानि कि जो बड़ों को जो वैक्सिन दी जा रही है डॉक्टर सिंग उसका जो कॉंटेंट कहें जो इंग्रीडियन्स है उसके या जो टेक्नीक है वो वही है जो आप बच्च अब देखें ट्रायल में बहुत सारी डिटेल की बात हम नहीं करना चाहते हैं क्योंकि ट्रायल का अपना एक मर्यादा होता है अल्मोस्ट सेम वैक्सिन है कुछ जो उसमें एड्जूएंट होते हैं उसमें हम बच्चों के इसाब से कुछ थोड़ा बहुत चेंज होता है लेकिन उसका बहुत फर्क नहीं पड़ता है बस ट्रायल की इंफर्मेशन इतनी ही बता सकते हैं